ग्राम प्रधान ने अपनी बेटी को किया क्वारंटाइन स्रावस्ती जनपत के विकार स्खंड एकाउना के ग्राम पंचायत अकबरपुर में ग्राम प्रधान ने कोरोना शंक्रमण को रोकने के लिए एक अनोखी मिसाल पेस की है लखनोश से वह आपस लोटी अपनी इकलोटी बेटी को अपने ही गाउं के प्राथनिक बिद्याले में क्वारंटाइन कर दिया प्रधान पुत्री रिशु मिस्रा लखनोँ में रहकर पढ़ाई कर रही थी लागडाउन के चलते जब हास्टल से सब लड़कियां साथ छोड़कर चली गई तो रिशु अकेले रह गई और उन्हें घर की याद सताने लगी घर पहुचते ही प्रधान पिता ने अपनी बेटी को घर में रखने के बजाए बिद्याले में क्वारंटाइन कर दिया अब रिशु बिद्याले में अपने परजनों से अलग थलग रहकर अपना एकांतवास पूरा कर रही है वहीं ग्राम प्रधान ने बताया कि सासन की तरफ से आदेश है कि जो भी बाहर से आएगा उसे चौदा दिन का एकांतवास भोगना पड़ेगा ताकि कोरोना जैसी महामारी को रोका जा सके जिससे संक्रमन एक जगा से दूसरे जगा न फैले प्रधान ने याभी कहा कि जो भी बाहर से आ रहे हैं वो अपने आप इसी सूचना जिर्शन को दे कर खुद को कॉरंटाइन कर लें जिससे हम और आप सभी सुरचित रह सकें आप लोग भी इसी तरह से कोरोना को हराने में अपनी साभागता निभाएं क्या नाम आपका? सपिय सनिस्ता अच्छा आप कहा के परधान है? यहीं एक है अपरपुर्खर जिरान अच्छा यह आपकी बेटी है जो लखनाव से आई है इसको कॉरंटाइन किया गया है क्या मामला है? पहले घर पे पहुची थी? आप ने करवाया गर नहीं ले गए है घर नहीं ले गए है इसको क्यों? अब वहां जब सासन परसाद इतना हमारी फेली हुई है तो इहीं रखना ज़रूरी है जो हम ही अंदर रख देंगे तो सब लोग ऐसा करेंगी कि क्या नाम है आप साट्ट अच्छा कहां पर रही तिया पहले लख लख UH में वा क्या कर रही थी 2 अच्छा कभ यहां पर आई है आज यह कॉरंटाइन की ज़्ख एहाश confess यहाँ पर आपको कि तकलीफ हो नहीं है खानफानी अच्छा बेवस्ता कैसी है तो आपका घर भी ना झाल पने, झाल झाल